है गाइज वेल्कम बैक टो आवर चैनल दोस्तों अब सभी का स्वागत है और यह मैंने शेशा आयूरवेदा.in से भाई किया है दोस्तों कन्फ्यूज मत हो नहीं यह दूसरा शेशा है यह वह वाला शेशा नहीं है सेशा दूसरा है इनके प्रोड़क में शेशा लिखा होता है तो डेफिनली ब्रांड नेम कुछ कुछ सेम है बट यह दूसरा है और इनके तो आजकल बहुत ज़्यादा वाइरल हो रहे है प्रोड़क जो मैंने देखा हुआ था तो मैंको काफी ज़्यादा चुल मची थी कि म इनका मड़ सोप है मड़ सोप हाँ आप लोग देखती होंगे आजकल बहुत ज़्यादा यूटूब में और इंस्टाग्राम पे इनके एड्स आते रहते हैं और एक है इनका रेड़ सैंडल वूड नाइट रिपेरिंग क्रीम तो मैंने दोनों ही पर्चेस किया हुआ है ड बात करते हैं देखिए इनके डबे में भी इन्होंने अपने कंपनी का नाम या प्रोडक्ट का जो भी है नाम लिखा हुआ है यह मड़ सोप है आप लोग आजकल इंस्टाग्राम पे इसका बहुत ज़्यादा एड देख रहे होंगे मैंने भी बहुत ज़्यादा देखा त तो यह बहुत ज़्यादा महेंगा था और एक चीज़ और में को समझ नहीं आया जबकि इनका कहना है कि यह जो सोप है और यह सारी चीज़े आयरवेदिक है बट जब मैं इसको रफ कर रही थी बहुत ज़्यादा जाग बन रहा था जब मैं इसका रिव्यू लाओंगी ना बहुत ज़्यादा ज़ाग देता है हाथ में तो यह मतलब ज़्यादा लंबा नहीं मैं 15-20 दिन यूज़ करके यह आपको बता दूगी कि यह किस तरीके से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है इसमें ज़्यादा बन रहा है तो आयरवेदिक प्रोड़क्ट है और इतना ज़्य वाला तो खैर पाउच किसी काम का नहीं है फिर आपको छही होगा तो आप रख सकते हैं तो इनका बहुत ज़्यादा वायरल वाला यह सैंडल वुड वाला नाइट रिपेरिंग क्रीम मैंने मंगवाया हुआ है जिसमें स्किन ब्राइटनिंग भी लिखा हुआ है अब यह क क्रीम कितना काम करेगी है तो मैंको नहीं पता क्योंकि मैं लास्ट टाइम से सुवर्ना ओयल ही यूज कर रही हूँ स्किन रिपेरिंग के लिए और मेंको तो वह बहुत जादा ट्रस्टेबल है तीन मतलब तीन या चार हो गई यूज करते हुए तो अभी सुवर्ना ओयल क को देंगे थोड़ा टाइम के लिए ब्रेक और मैं इस एक सिर्फ एकी क्रीम यूज करूंगी दूस्तों अगर अच्छा रहा तो हो सकता है कि नेक्स्ट और करूबट अभी के लिए सिर्फ एकी ये क्रीम बहुत महेंगी है मतलब 600 रुपई की आई है ये क्रीम तो मेंको त साबुन 200 रुपई तो 800 रुपई का basically में कुछ चूना लग चुका है तो फिर इसका रिव्यू तो बनाना बनता है तो देखे क्रीम का टेक्स्टर कुछ ऐसा है अब रेट सेंडल वुड बोल रहे हैं जब मैं इसको यूज कर रहे हूं तो वाके में मेरे हाथ में लाल लाल भी निशान पर रहे हैं मतलब रेट कलर हो जाता है हाथ तो यूज करने के बाद पता चलेगा एक दिन यूज करके मैं बता नहीं सकती तो डेफिनेटली वेट करिएगा 15-20 दिन के बाद ही बता दूगी बहुत लंबा इंतजार आपको नहीं करवाँगी अब इसका टेक्स जाते हैं और केर बिल्कुल ना करो तो बहुत जदा डार्क हो जाते है तो पता नहीं किस तरीके की स्किन है मेरी में कुछ समझ नहीं आता तो फिर बिल्कुल इसके इन दोनों प्रोड़क्त के रिव्यू के लिए आप वेट करेगा अभी फिलहाल मैं ये दोनों ही प्रोड